हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। Welcome to Affairs Cloud learn to lead, this is Ashu. तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं नाइन्थ ऑफ April 2021 के बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs, जिसमें से दो इमेजेस आप यहाँ पे देख रहे हो। लेकिन आज हम बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस करेंगे, तो यार वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना है और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें दोस्तों और शेयर करें इसको मैक्सिमम टू मैक्सिमम, क्योंकि आप लोगों की सपोर्ट की जरूरत है। और अगर आप पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं तो आपने सब्सक्राइब बटन के ऊपर जो है वो क्लिक कर देना है। तो गाइस आप हमारी एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन का नाम क्या है? Careers cloud learn to lead. इस एप्लीकेशन का जो लिंक है, डाउनलोडिंग लिंक, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप इसको क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। और गाइस जैसे ही आप उसको डाउनलोड करोगे, ये फर्स्ट विंडो जो है वो अपीयर होगी और उसके बाद जो है वो आप अपनी ईमेल आईडी के थ्रू इसमें लॉगिन कर सकते हो। जैसे ही आप लॉगिन करोगे दूसरी विंडो अपीयर होगी और इसमें ये क्रैक Current Affairs के ऊपर आप क्या करोगे, क्लिक करोगे। जैसे ही क्रैक Current Affairs के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास दो ऑप्शंस आएंगे, या तो आप एक साल की सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, और दोनों का प्राइस दोस्तों बहुत ही कम है। एक बार आप जरूर चेक करें, आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे कि इतने प्राइस पे हम आपको ये सारी चीजें प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन यार आप चाहे कितने भी पैसे खर्च कर रहे हो, चाहे कम कर रहे हो, लेकिन आप इसको जो सब्सक्राइब है वो क्यों करोगे, तो उसमें आपको मिलेंगे daily current affairs. Daily current affairs में हम आपको एक तरह का सेक्शन नहीं देंगे, हम आपको तीन तरह के सेक्शंस प्रोवाइड कर रहे हैं। जैसे कि एक तो डिटेल्ड Current Affairs होगा पर्टिकुलर उसी दिन का, जिसकी PDF आपको मिलेगी। एक होगा क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में Current Affairs पर्टिकुलर उसी दिन का, वो भी PDF में। और एक होगा दोस्तों क्विज सेक्शन, जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर आके क्विज दे सकते हो पर्टिकुलर उसी दिन का। हर रोज आप ऐसा अटेम्प्ट कर सकते हो और देख सकते हो कि मुझे उस दिन का Current Affairs याद रह भी रहा है या फिर नहीं रह रहा। नेक्स्ट आते हैं, अगला सेक्शन आपको मिलेगा वीकली Current Affairs का। उसमें भी हर वीक में आपको तीन सेक्शन मिलेंगे हर वीक के। एक में उस पर्टिकुलर वीक का detailed current affair PDF form में, फिर उसी वीक का क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में Current Affairs, वो भी PDF में, फिर आपको मिलेगा एक क्विज सेक्शन, मतलब टेस्ट सेक्शन, जो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो और देख सकते हो कि कितना Current Affairs मुझे याद रहता है। जब डेली और वीकली आप करोगे तो उसके बाद आपको मंथली जो है वो बहुत ही ईजी रहेगा और आपकी रिवीजन हो जाएगी। और मंथली में हम आपको एक तरह की PDF नहीं दे रहे, हम आपको बहुत सी तरह की PDF प्रोवाइड करते हैं, जिसमें एक है स्टडी PDF. स्टडी PDF का मतलब पूरे महीने का डिटेल्ड Current Affairs यहाँ पे आपको मिल जाएगा, आप आराम से इसको पढ़ सकते हो। पढ़ने के बाद आप क्या करो, क्वेश्चन एंड आंसर PDF का यूज करो। मतलब ये जितना भी Current Affairs आप डिटेल में पढ़ोगे उसको क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में हमने PDF फॉर्म में दिया हुआ है, तो आप उसको क्या कर सकते हो, आराम से अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा दोस्तों टॉप हंड्रेड, मतलब बेस्ट हंड्रेड Current Affairs हमने छांटे होंगे हर महीने के, वो आप जो है वो बार बार रिवाइज कर सकते हो अपने एग्जाम से पहले। नेक्स्ट है दोस्तों पॉकेट PDF, नाम से पता लग रहा है, इसको जल्दी जल्दी में रिवाइज करने के लिए यूज कर सकते हो अपने एग्जाम से पहले। तो ये तो हो गया डेली, वीकली और मंथली, ये तो आपके Current Affairs को स्ट्रॉन्ग करेगा ही करेगा, लेकिन हम आपको आपके एग्जाम को क्लियर करने के लिए कुछ स्मार्ट PDFs भी प्रोवाइड कर रहे हैं। स्मार्ट PDFs का मतलब है टॉपिक वाइज PDF. जैसे कि आपको लग रहा है कि यार मेरे बुक्स एंड ऑथर वाला सेक्शन जो है वो वीक है, फटाफट ओनली मैं बुक्स एंड ऑथर को रिवाइज करना चाहता हूं, तो आपको दूसरी PDF में छांटना पड़ेगा, लेकिन हम आपको टॉपिक वाइज PDF में अलग अलग टॉपिक्स जो है वो बना के दे रहे हैं आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग, ताकि आप पर्टिकुलर उसी टॉपिक को रिवाइज कर सको जो आपका वीक हो। जैसे कि apps and web portals, important days, books and authors, national affairs, international current affairs, sports, appointments, तो ये सारे सेक्शन आपको जो है वो मिल जाएंगे। नेक्स्ट, अगर आप बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम आपको एक PDF प्रोवाइड करते हैं जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से related question and answer format में आपको जो है वो न्यूज मिल जाएगी ताकि आप उसको आराम से पढ़ सको। फिर आप अपने आप को टेस्ट करने के लिए हमारी एप्लीकेशन के ऊपर क्विज दे सकते हो, देख सकते हो कि कितना Current Affairs मुझे याद रह रहा है। नेक्स्ट होगा एग्जाम PDF. इसमें हम हर महीने के जो भी Current Affairs हैं वो कंपाइल करते रहते हैं और एक एग्जाम PDF में वो कन्वर्ट हो जाता है ताकि आपके हर एग्जाम में वो PDF आपको क्या कर पाए, हेल्प कर पाए। एक होगा दोस्तों special current affair. Special current affair में आपको बजट और इकोनॉमिक सर्वे मिलेगा। इसमें क्या होगा कि डिटेल्ड बजट मतलब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बजट के, इकोनॉमिक सर्वे के जो है वो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको मिले जाएंगे और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो बजट और इकोनॉमिक सर्वे के होंगे वो आप जो है वो देख सकते हो, जो कि एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है। तो ये सारी चीजें तो होगी नेशनल, इंटरनेशनल या पूरे Current Affairs के बारे में। लेकिन यार अगर आप कोई सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्जाम दे रहे हो तो अपनी स्टेट की भी तो तैयारी कर रहे होगे, तो हम आपको स्टेट Current Affairs भी क्या कर रहे हैं यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं आ, और हर स्टेट और यूटी को हम कवर कर रहे हैं। तो आप यहां से बेझिझक होकर अपने स्टेट Current Affairs जो है वो पढ़ सकते हो। तो गाइस ये सारी चीजें आपको मिल रही हैं सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में। तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, ईमेल के थ्रू जो है वो लॉग इन कर लें और एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन आप बाय कर सकते हैं। मतलब या तो आप 2021 या फिर 2022 की Current Affairs जो है वो आप परचेज कर सकते हैं। इवन दोनों का प्राइस जो है वो दोस्तों बहुत ही कम है, लेकिन उसके ऊपर भी हम आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे रहे हैं। अगर आप इस कोड का यूज करते हो ash10 का तो आपको एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। लेकिन गाइस एक और इंफॉर्मेशन है कि अगर आप 2020 का Current Affairs परचेज करना चाहते हैं, क्योंकि अभी आपके जो एग्जाम आ रहे हैं उसमें 2020 का भी पूछा जा रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, छह महीने के 2020 के Current Affairs बाय कर सकते हैं, इवन एक साल के भी कर सकते हैं, लेकिन जरूरत आपको जो है वो छह महीने की है, तो आप इसको परचेज कर सकते हो। उसके लिए भी आप कोड कौन सा यूज कर सकते हो, ash10 कोड को यूज कर सकते हो, लेकिन वो आप हमारी वेबसाइट से ही परचेज कर सकते हो। आप हमारी वेबसाइट पे जाएं AffairsCloud.com/current affair, वहां से आप 2020 का परचेज कर सकते हैं, लेकिन 21 और 22 का सिर्फ एप्लीकेशन से ही आप परचेज कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों 9 April 2021 का Current Affairs. और उससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आपसे रिक्वेस्ट है कि यार आपने क्या करना है, लाइक करना है, क्योंकि टारगेट हमने रखा हुआ है 700 प्लस का और इसको आप लोग ही अचीव करवा सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना अगर पहली बार देख रहे हैं और वीडियो को मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर करें ताकि हम अलग अलग तरह के टारगेट्स जो हैं वो अचीव कर सकें। तो गाइस स्टार्ट करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन के साथ। और पहला क्वेश्चन है, what is the name of French maritime exercise in which India participated recently, और वो कहां पे हुई है, इंडियन ओशन में हुई है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कहूंगा इसको, और अलग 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 न्यूज़पेपर, इवन हर न्यूज़पेपर ने इस न्यूज को कवर किया हुआ है। तो आप बताएंगे यार इसका आंसर क्या होगा कि फ्रेंच मैरीटाइम एक्सरसाइज है, मतलब इसको होस्ट जो है वो फ्रेंच नेवी कर रही है, मतलब इसको लीड जो है वो फ्रेंच नेवी कर रही है, लेकिन ये हुई दोस्तों इंडियन ओशन वाले एरिया में है। तो इसको किस किस कंट्री ने जो है वो किया मैं आपको बता देता हूं। इसमें कौन कौन सी कंट्री थी, इसमें इंडिया था, इसमें फ्रांस था दोस्तों, क्योंकि फ्रेंच लीड कर रहे हैं, इंडिया में हुई है तो मतलब इंडियन ओशन में हुई तो इंडिया तो होगा ही होगा। प्लस दोस्तों इसमें ऑस्ट्रेलिया भी है, इसमें जापान भी था और इसमें जो है वो यूएसए भी था। इसका मतलब क्वाड कंट्रीज हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट। आपसे पूछा जा सकता है कि क्वाड कंट्रीज में कौन कौन सी कंट्रीज हैं, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएसए, और साथ में फ्रांस के साथ ये एक्सरसाइज जो है वो की गई है। और ये ऐसा पहली बार हुआ है कि इंडियन नेवी के जो शिप्स हैं, आईएनएस हैं, उन्होंने फ्रेंच डिफेंस एक्सरसाइज के अंदर जो है वो पार्टिसिपेशन दी है। अदरवाइज क्या होता था कि हम जो फ्रेंच के साथ एक्सरसाइज करते थे वो बाइलेटरल एक्सरसाइज होती थी, लेकिन इस बार जो है ये बाइलेटरल नहीं है दोस्तों, क्योंकि पांच कंट्रीज जो हैं वो इसमें क्या कर रही हैं, पार्टिसिपेट कर रही हैं। और इंडिया की तरफ से दोस्तों कौन सी शिप्स ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया, एक तो आईएनएस सतपुरा ने पार्टिसिपेट किया, एक आईएनएस किल्तन ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया। लेकिन आ, मैं इसके अंदर आपको कोई ज्यादा कंफ्यूज नहीं करूंगा कि आप इसको याद रखें सतपुरा और किल्तन को, क्योंकि ये कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो पार्ट नहीं है। और इस एक्सरसाइज का सबसे पहला एडिशन जो है वो दोस्तों 2019 में हुआ था, 2020 में कोई एडिशन नहीं हुआ। ये दूसरा एडिशन है जो यहां पे किया जा रहा है। और दोस्तों एक बात और याद रखनी है इसके अंदर कि जो आप ऑप्शंस के अंदर देख रहे हो ये सारी की सारी एक्सरसाइज जो है वो फ्रांस के साथ ही है, सारी की सारी है, लेकिन हम ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हैं। यहाँ पे कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे आईएनएस वरुणा, आईएनएस वरुण दोस्तों है तो इंडिया और फ्रांस की, लेकिन ये बाइलेटरल एक्सरसाइज है, ये नेवी की ही एक्सरसाइज है वरुण एक्सरसाइज। फिर है डेजर्ट नाइट 21, ये दोस्तों डेजर्ट नाइट 21 जो है वो एयर एक्सरसाइज है। और एक एयर एक्सरसाइज और है गरुड़ा, ये भी आप याद रख सकते हो, गरुड़ एक्सरसाइज भी जो है वो फ्रांस के साथ ही होती है, वो भी एयर एक्सरसाइज है। शक्ति एक्सरसाइज दोस्तों इंडियन आर्मी की एक्सरसाइज है फ्रांस के साथ। तो ऑप्शन ओनली कौन सा बचा हमारे पास, ला पेरूज। तो याद रखना है ला पेरूज एक्सरसाइज का नाम है जो ये पांच कंट्रीज के बीच में हुई है, बाकी जो ऑप्शन है वो सिर्फ इंडिया और फ्रांस के बीच में ही हुई हैं। तो इतनी सारी इंफॉर्मेशन आप याद रखोगे। और बच्चे मुझसे पूछते हैं सर इतनी सारी इंफॉर्मेशन हम किस तरह से याद रखें, तो मैं आपको यार सिंपल सा एक फंडा बताना चाहता हूं कि पहले रीड करो चीज को, फिर रिवाइज करो, याद करने की जरूरत नहीं, रिवाइज करना है, बस बार बार पढ़ना है उसको, फिर डिस्कस करो अपने फ्रेंड्स के साथ। जैसे ही ऐसा करोगे आपके Current Affairs स्ट्रांग होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप यहां पे देख सकते हो India and other Quad nation join exercise of France and तीन दिन की ये एक्सरसाइज थी, नाम क्या था इसका, ला पेरूस, और ये ईस्टर्न इंडियन ओशन में यहाँ पे हुई है। इवन इसमें बहुत से फ्रेंच कैडेट्स जो नए भर्ती हुए हैं वहां पे, तो उनको भी भेजा गया क्योंकि ये उनकी ट्रेनिंग का एक पार्ट है। और इंडिया की तरफ से आईएनएस सतपुरा और किल्तन, यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया, मतलब क्वाड कंट्रीज ने इसके अंदर पार्टिसिपेट कर लिया। और फ्रांस का कौन सा शिप था ये भी याद करने की जरूरत नहीं, लेकिन मैं आपको बता देता हूं टोनेर और साथ ही साथ फ्रिगेट सरकॉफ, इन्होंने पार्टिसिपेट किया, लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन फिर भी अगर एक बार पढ़ा होगा तो आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा कि यार मुझे न्यूज पता है। और ये पहला एडिशन 2019 में हुआ था। और रिसेंट रिलेटेड न्यूज आपने एक याद रखनी है कि फ्रांस ने पांच दिन की एक मिलिट्री एक्सरसाइज की थी स्पेस के अंदर, स्पेस के अंदर उन्होंने की थी, जिसका नाम क्या था? एस्ट्रेक्स। इसको हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में कवर किया था दोस्तों, आ, मार्च के अंदर कवर किया था, 10 मार्च के आसपास हमने इस न्यूज को कवर किया था। तो याद रखना है, पहली मिलिट्री एक्सरसाइज स्पेस के अंदर वो कौन सी थी? एस्ट्रेक्स। ये जानने के लिए कि यार सैटेलाइट्स और अदर डिफेंस इक्विपमेंट्स के जो अटैक हो रहे हैं उनकी सैटेलाइट्स के ऊपर, उससे किस तरह से निपटा जा सकता है। तो एस्ट्रेक्स से याद रखना है फ्रांस। और फ्रांस के बारे में आपको पता है, कैपिटल तो यार सबको पता है पेरिस, करेंसी यूरो है या उनकी खुद की करेंसी भी जो है वो चलती है, जैसे कि स्विट्जरलैंड में चलती है एक अलग से फ्रैंक करेंसी, वैसे ही फ्रांस में भी फ्रैंक चल जाता है, लेकिन यूरो जो है वो मेन करेंसी है वहां की। प्रेसिडेंट जो है वो इमैनुअल मैक्रॉन है। तो ये सारी की सारी चीजें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। Who is appointed as the chairman of the capacity building commission? तो इसमें दोस्तों कीवर्ड क्या है? इसमें है कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन। शायद आपने पहली बार सुना होगा, लेकिन हमने इसको कवर किया था। ये एक मिशन स्टार्ट किया गया था दोस्तों, जिसका नाम क्या था? मिशन कर्म योगी। याद रखना है क्या नाम था? मिशन कर्म योगी। और इस मिशन के अंदर क्या था कर्म योगी के अंदर कि जो भी ब्यूरोक्रेसी के अंदर रिफॉर्म्स करने हैं उसको कौन देखेगा, उसको कौन सुजेस्ट करेगा, वो करेगा ये कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन। क्योंकि नाम से पता लग रहा है ये जो है वो कैपेसिटी को क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। ये चाहे मिनिस्ट्रीज हो, चाहे कोई डिपार्टमेंट हो, चाहे ब्यूरोक्रेट्स हो, उनमें कैपेसिटी बिल्डिंग का जो है वो काम करेगा। इसीलिए ये कैपेसिटी बिल्डिंग मिशन जो है वो स्टार्ट किया गया था अंडर the mission कर्मयोगी, ताकि ब्यूरोक्रेसी के अंदर जो है वो रिफॉर्म्स किए जा सके। तो याद रखना है दोस्तों, इसके रिसेंटली जो चेयरमैन अपॉइंट किए गए हैं वो कौन है? वो हैं आदिल जैनुल बाई। तो याद रखना है आंसर क्या होगा, आदिल जैनुल बाई, ये इसका आंसर होगा। और ये किस पोजीशन पे है करंटली? ये चेयरपर्सन है दोस्तों किसके? क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया। ये भी आपने याद रखना है, क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के ये चेयरपर्सन है, जिसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में है। तो आपको पता लग चुका है, लेकिन बाकी नाम भी जो है वो दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और उनको भी जो है वो आप याद रखोगे। जैसे कि आप सबसे पहले देख रहे हो शिवा एस रामनन। कल ही हमने इस क्वेश्चन को किया है कि सिडबी के नए सीएमडी चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर किसको अपॉइंट किया गया है? शिवा एस रामनन को अपॉइंट किया गया, मोहम्मद मुस्तफा जो है वो चले गए हैं। नेक्स्ट है माधव वेंकटा राव, और रिसेंटली इनको अपॉइंट किया गया है एमडी एंड सीईओ कौन से बैंक का? सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का। याद रख सकते हो central bank of India. Next है जयदीप भटनागर, तो ये भी आप नाम याद रखोगे क्योंकि ये रिसेंटली बनाए गए हैं प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल, मतलब आप ओनली डायरेक्टर जनरल भी याद कर सकते हो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के। तो ये सारी चीजें याद रखनी है। जयदीप भटनागर जो है वो प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के। आदिल जैनुल भाई चेयरमैन बनाए गए हैं किसके? ये बनाए गए कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन के, ये ऑलरेडी चेयरमैन हैं किसके? क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के। मातम वेंकटा राव, अगर आप बैंकिंग से रिलेटेड हैं तो आपने इसको याद रखना है, एमडी और सीईओ हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के। सिवा एस रमनन हमने कल ही किया, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सिडबी के क्या लगाए गए हैं चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर लगाए गए हैं। आप फोटो देख सकते हो यहाँ पे क्यूसीआई आदिल मतलब क्यूसीआई मतलब क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया, उसके चीफ आदिल जैनुल भाई जो है वो अपॉइंट किए गए हैं chairman of capacity building commission. और मैं आपको ये भी बता चुका हूं कि कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन का जो है वो काम क्या है। इसमें और भी मेंबर अपॉइंट किए गए हैं, लेकिन नाम याद करने की जरूरत नहीं। लाइक मैं आपको बता भी सकता हूं, यहाँ पे लिख सकते हो आप, यहाँ पे हिमांग जैनी जो है वो अपॉइंट की गई हैं, प्रवीण परदेशी अपॉइंट किए गए हैं, रामास्वामी बालासुब्रमण्यम अपॉइंट किए गए हैं, लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि और बहुत सी चीजें आपको याद रखने के लिए, तो इन चीजों के ऊपर आप फोकस ना करें। नेक्स्ट न्यूज के ऊपर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, which zone of railway become the first fully electrified railway zone. तो यार इलेक्ट्रिफिकेशन जो है वो रेलवे जोन की होती जा रही है ताकि डीजल जो यहाँ पे कंज्यूम हो रहा है या आप कह सकते हो जो पेट्रोल लोकोमोटिव इंजन हैं, डीजल लोकोमोटिव इंजन है, उसकी कंजम्पशन जो है वो हम किसी तरह से कम कर सकें और फुली की फुली इलेक्ट्रीफाइड कर सकें। अब अगर आप भी आजकल रेलवे के अंदर अगर ट्रेवल करोगे तो इसका मतलब क्या होगा, आप देखोगे कि बहुत सी ट्रेन जो है वो इलेक्ट्रीफाई हो गई हैं, लेकिन ये पूरा जोन ही जो है वो क्या हो चुका है, इलेक्ट्रीफाई हो चुका है। दोस्तों हम किस रेलवे जोन की यहाँ पे बात कर रहे हैं? लेकिन दोस्तों इसमें और भी चीजें आप याद रख सकते हो। एक तो आपने याद रखना है कि टोटल रेलवे जोन कितने इंडिया के अंदर, काफी बुक्स में अभी भी सत्रह ही लिखे हुए हैं, लेकिन आपने याद रखना है दोस्तों कितने हैं, अठारह हैं, क्योंकि रिसेंटली जो है वो एक नया रेलवे जोन जो है वो आपके पास क्या हुआ था, ऐड हुआ था। और वो कौन सा रेलवे जोन था, वो था साउथ कोस्ट रेलवे। ये रिसेंटली ऐड हुआ है, बहुत ही कम बुक्स में लिखा हुआ है, तो याद रखना है साउथ कोस्ट रेलवे किसको बनाया गया दोस्तों, ये बनाया गया विशाखापट्टनम को। सेंटर कहाँ पे है, विशाखापट्टनम। और ये आपने रेलवे जोन जो है वो याद कर लेने हैं। मैं आपको कभी इसके ऊपर एक अलग से वीडियो भी बना दूंगा, लेकिन आपने याद रखना है, मैं आपको आज जो है वो कुछ करवा देता हूं, जैसे northern railway, southern railway, western railway और ईस्टर्न रेलवे। तो नदर्न रेलवे दोस्तों नॉर्थ में क्या है, दिल्ली। साउथ में क्या है हमारे पास, चेन्नई। तो चेन्नई हो गया सदर्न रेलवे, और नदर्न रेलवे क्या हो गया हमारे पास, दिल्ली। अब वेस्टर्न रेलवे आपके पास कौन सा हो जाएगा, वेस्टर्न रेलवे दोस्तों चर्च गेट। चर्च गेट मतलब मैं बात कर रहा हूं महाराष्ट्र की है, ये महाराष्ट्र में है। ईस्टर्न रेलवे मतलब मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे कलकत्ता की, तो वेस्ट बंगाल की यहाँ पे बात हो रही है। नेक्स्ट आपको चार और करवा देता हूं, तो धीरे धीरे करके आपको सारे के सारे याद हो जाएंगे। ये है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन दोस्तों। नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे कौन सा है दोस्तों, ये है गोरखपुर, याद रखना है कौन सा है, गोरखपुर यूपी के अंदर। Next north western railway, north western railway मतलब इस चर्चगेट और दिल्ली के बीच में देखो कौन सी स्टेट आ रही है, राजस्थान आ रहा है, तो मतलब ये आ गया जयपुर, तो ये कौन सा आ गया, जयपुर। नेक्स्ट आ गया south western railway. South western देखो महाराष्ट्र और तमिलनाडु के बीच में कौन सी स्टेट आ रही है, कर्नाटका आ रहा है, तो ये है दोस्तों हुबली, हुबली रेलवे स्टेशन, तो ये है हमारे पास साउथ वेस्टर्न। साउथ ईस्टर्न दोस्तों कोई चेंज नहीं करना, कलकत्ता ही हमारे पास क्या है यहाँ पे आ, जो है वो एक रेलवे जोन है साउथ ईस्ट का भी, तो सेम है मतलब। तो यार ये आप आठ रेलवे जोन यहाँ पे कर चुके हो, अठारह हैं टोटल, क्योंकि मैं आपके ऊपर ज्यादा बर्डन नहीं डालूंगा, लेकिन आपने इसको बना लेना, मैं इसके ऊपर बहुत ही जल्दी एक वीडियो भी बना दूंगा ताकि आपको याद भी हो जाए। तो first fully electrified railway zone, तो एक और यहां से याद हो जाएगा दोस्तों, आंसर क्या होगा इसका, वेस्ट सेंट्रल रेलवे इसका क्या होगा, आंसर होगा। याद रखना है आंसर क्या होगा, वेस्ट सेंट्रल रेलवे जो है ये बन चुका है सबसे पहला पूरा का पूरा होने वाला इलेक्ट्रीफाइड रेलवे जोन। इस चीज को आपने भूलना नहीं है।
और वेस्ट सेंट्रल रेलवे दोस्तों इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? ये है जबलपुर के अंदर। कहां पे है? जबलपुर। जबलपुर मतलब मैं बात कर रहा हूं किसकी? मध्य प्रदेश की। तो ये चीजें दोस्तों आपने याद रखनी है जो भी मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि रिसेंटली एक रेलवे का सेक्शन जो है वो ईस्टर्न रेलवे जोन का एक सेक्शन जो है वो इलेक्ट्रीफाइड हुआ था, वो था न्यू फरक्का रेलवे स्टेशन, मैंने फरवरी में कवर करवाया था, लेकिन वो सिर्फ एक सेक्शन हुआ है, पूरा का पूरा जोन नहीं हुआ। तो काफी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, सर एक आपने करवा दिया था कि न्यू फरक्का रेलवे जोन जो है वो इलेक्ट्रीफाइड हो चुका है, लेकिन यार वो पूरा जोन नहीं हुआ था, वो ईस्टर्न रेलवे जोन का थोड़ा सा पार्ट जो है वो इलेक्ट्रीफाइड हो चुका था। लेकिन अगर आपको पूछें कि फर्स्ट फुली इलेक्ट्रीफाइड कौन सा हुआ तो वेस्टर्न रेलवे ही होगा, वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे। याद रखेंगे इसको, अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ सकते हैं। और बाकी मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे जो ईस्ट सेंट्रल रेलवे है दोस्तों वो कौन सा है? ईस्ट सेंट्रल रेलवे है हमारे पास हाजीपुर। तो ये याद रखोगे, हाजीपुर जो है वो ईस्ट सेंट्रल रेलवे, हाजीपुर कहां पे है? बिहार के अंदर। नदर्न रेलवे में आपको बता चुका दिल्ली में है, सदर्न रेलवे आपको बता चुका हूं चेन्नई में, वेस्ट सेंट्रल आपको पता लग गया है जबलपुर के अंदर। तो काफी आज आपको पता लग गया धीरे धीरे करके किसी और न्यूज के अंदर भी, और मैं स्पेशली इसके ऊपर एक वीडियो भी बना दूंगा ताकि आपको सारी चीजें याद हो जाएं। नेक्स्ट आते हैं, Vivo communication technology has appointed which Indian cricketer as its brand ambassador. तो यार इसमें कुछ समझाने वाला है नहीं, सिर्फ याद ही रखना आपने कि ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, लेकिन वीवो कम्युनिकेशन का बनाया गया तो किसको बनाया गया है रिसेंटली? वो ऑलरेडी दोस्तों बहुत सी बहुत सी कंपनीज के जो है वो ब्रांड एम्बेसडर है। तो फटाफट आप मुझे बता देंगे कि आंसर जो है वो इसका क्या होना चाहिए। तो इंडियन क्रिकेटर की बात हो रही है दोस्तों, तो सारे के सारे क्रिकेटर हैं, लेकिन आंसर क्या होगा इसका? विराट कोहली होगा। रिसेंटली इनको डिजिट इंश्योरेंस का भी बनाया गया था, वो भी आप याद कर सकते हो। अदरवाइज ये बहुत सी कंपनीज के ब्रांड एम्बेसडर, लाइक अगर मैं एक दो की एग्जांपल दूं, ये एमआरएफ टायर्स के ब्रांड एम्बेसडर हैं। रिसेंटली इनको ग्रेट लर्निंग का भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। इवन इनको आ, आप कह सकते हो कि रॉयल चैलेंज का भी ये जो है वो क्या है ब्रांड एम्बेसडर, और भी बहुत सी कंपनीज के ये brand ambassador. Even Boost energy drink का भी जो है ये क्या है ब्रांड एम्बेसडर है। मिंत्रा के ब्रांड एम्बेसडर है, गूगल ड्यू के ब्रांड एम्बेसडर हैं। तो अब ये वीवो के भी जो है ब्रांड एम्बेसडर बन चुके हैं। लेकिन दोस्तों बाकी नाम भी जो है वो आपने भूल लेनी है। इसमें सबसे पहला नाम आपको कौन सा मिल रहा है? सौरव गांगुली। तो सौरव गांगुली भी बहुत सी कंपनीज के ब्रांड एम्बेसडर हैं। लाइक एक बताऊंगा आपको, इसमें एक रियल एस्टेट कंपनी है जिसका नाम है बंगाल पीयरलेस। ये रिसेंटली बनाए गए हैं, मतलब 2020 की न्यूज है। तो बंगाल पीयरलेस एक रियल एस्टेट कंपनी है, उसके जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। नेक्स्ट है हमारे पास यहाँ पे स्मृति मंधाना, तो इनका नाम भी जो है वो आपने याद रखना है, वुमेन क्रिकेटर हैं, लेकिन नाम जो है नहीं भूलेंगे आप लोग। और इनको जो है वो रिसेंटली किसका बनाया गया है? इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का। याद रखना है दोस्तों, बैंकिंग वाले तो इसको रट लें, इसको याद कर लें, क्योंकि इसका और कोई सोल्यूशन नहीं है। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के जो ब्रांड एम्बेसडर है वो स्मृति मंधाना बनाई गई हैं। नेक्स्ट है दोस्तों युवराज सिंह, और युवराज सिंह दोस्तों बनाए गए हैं किसके brand ambassador? Aakash educational services को। और मैंने कल ही एक न्यूज कवर करवाई है कि आकाश एजुकेशनल सर्विसेज को किसने खरीद लिया?
बाईजू ने खरीद लिया। बाईजू जो कि एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, उन्होंने आकाश सर्विसेज को खरीद लिया वन बिलियन डॉलर के अंदर। तो सारी की सारी चीजें कवर हो चुकी हैं। यहाँ पे आप विराट कोहली का चेहरा देख सकते हो और विराट कोहली को ब्रांड एम्बेसडर बना लिया गया वीवो ने, तो इसको याद रखना है। और ए, आप एक बात और याद कर सकते हो, यहाँ पे स्मृति मंधाना की बात कर रहे थे, तो स्मृति मंधाना एक और ब्रांड की ब्रांड एम्बेसडर है, प्लेयर स्पोर्ट। ये मैं इसलिए नहीं बता रहा था पहले ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो जाए, क्योंकि प्लेयर स्पोर्ट के दोस्तों दो ब्रांड एम्बेसडर हैं, एक भुवनेश्वर कुमार है, एक स्मृति ईरानी, स्मृति मंधाना है, नॉट ईरानी, ठीक है, याद रखोगे इस चीज को। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर, और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यार 700 प्लस लाइक्स के टारगेट को अचीव करवा दें आप लोग, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम। और पहली न्यूज के ऊपर आते हैं, recently which country hosted first meeting of BRICS finance ministers and central bank governors, जिसमें इंडिया के फाइनेंस मिनिस्टर और सेंट्रल बैंक के जो गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी, उन्होंने पार्टिसिपेट किया, मतलब निर्मला सीतारमन जी ने पार्टिसिपेट किया। और मैं यहां पे बात कर रहा हूं ब्रिक्स की, ये 2021 की पहली मीटिंग है। तो अगर आपको ये पता है कि ब्रिक्स की अध्यक्षता 2021 में कौन कर रहा है, तो आप आंसर जो है वो आराम से दे सकते हो। और बहुत से बच्चों ने आंसर दे दिया है कि 2021 की अध्यक्षता जो है वो ब्रिक्स की कौन कर रहा है, इंडिया कर रहा है। क्योंकि दोस्तों 2020 की अध्यक्षता जो है वो कौन कर रहा था, रशिया कर रहा था। 2021 की किसके पास आएगी, इंडिया के पास। और आपने दोस्तों याद रखनी है, इंडिया 2021 की थर्टींथ ब्रिक्स लीडर समिट जो है वो होस्ट करेगा। नंबर याद रखना है दोस्तों, ये थर्टींथ ब्रिक्स समिट है जो 2021 में हो रही है। तो सबसे पहले जब ब्रिक्स के बारे में बात हुई थी बनाने के बारे में, तो सबसे पहले ये बात हुई थी दोस्तों 2006 में। 2006 में बात हुई थी, फाइनेंस मिनिस्टर्स मिले थे, उन्होंने आ, देखा, फॉरेन मिनिस्टर्स मिले न्यूयॉर्क सिटीज के अंदर, तो वहां पे देखा गया कि यार एक ऐसा ग्रुप होना चाहिए जो कि इन कंट्रीज को कवर करेगा, और ये कंट्रीज थी BRIC countries, B R I C, Brazil, Russia, India और चाइना। तो इन कंट्रीज का एक ग्रुप जो है बनाने की कोशिश की गई और अल्टीमेटली 2009 में ये ऐसा ग्रुप जो है वो एक्चुअल में बन गया, फुल स्केल में ये ग्रुप जो है वो बना दिया गया रशिया के अंदर। तो 2006 में जो है जब बात हुई थी, तो इस बार 2021 है, मतलब हम जो है सेलिब्रेट कर रहे हैं 15 इयर्स ऑफ ब्रिक्स जो है वो सेलिब्रेट कर रहे हैं। और इंडिया में थीम भी जो है वो दोस्तों क्या रखा गया ब्रिक्स का, इसी को देख के रखा गया है, 15 सालों को सेलिब्रेट करने के लिए ही रखा गया है। क्या थीम है दोस्तों इस बार ब्रिक्स का जो इंडिया में सेलिब्रेट कर रहे हैं, ब्रिक्स एट द रेट 15, याद रखना है, BRICS at the rate 15, intra BRICS cooperation for continuity, consolidation and consensus, उसके ऊपर जो है वो बात हो रही है ताकि इकोनॉमिक ग्रोथ हो सके कोविड नाइनटीन पैंडेमिक वर्ल्ड के अंदर, न्यू डेवलपमेंट बैंक की एक्टिविटीज जो कि ब्रिक्स बैंक के बारे में है, कंज्यूमर रिलेटेड इश्यूज को हम खत्म कर सकें, उसके लिए कॉपरेट कर सकें, और साथ ही साथ जो है वो नए फंड को इकट्ठा कर सकें। क्योंकि जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने एक कहा है कि हमें हर साल जो है वो हंड्रेड बिलियन डॉलर जो है वो कमिटमेंट करना है और इसके थ्रू हम क्लाइमेट चेंज के ऊपर एक्शन ले सकते हैं। तो दोस्तों याद रखना है जितनी भी चीजें मैंने आपको बताई हैं। तो आप देख सकते हो India host first meeting of BRICS finance ministers and central bank governor जो कि 6 अप्रैल 2021 को हुई है। और आप यहां पे निर्मला सीतारमन जी का चेहरा देख सकते हैं।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि शक्तिकांत दास जो हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं उन्होंने और साथ में निर्मला सीतारमन जी ने इस मीटिंग को अटेंड किया इंडिया की तरफ से। और ब्रिक्स फाइनेंस मिनिस्टर्स ने ये भी कहा है कि इंडिया चेयरमैनशिप जो 2021 की है ये पहली मीटिंग जरूर है, लेकिन इसको हम सेलिब्रेट करेंगे BRICS at the rate 15 intra BRICS cooperation for continuity consolidation and consensus. In words को याद कर लिया। और इस बार थर्टींथ ब्रिक्स समिट जो है वो हो रही है, इस चीज को भी आपने क्या रखना है, याद रखना है। तो फटाफट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। ब्रिक्स के बारे में हम इंफॉर्मेशन ले चुके हैं और आपने याद रखना है कौन सी कंट्री ब्रिक्स के अंदर बाद में ऐड हुई है, वो ऐड हुई है दोस्तों साउथ अफ्रीका। कौन सी ऐड हुई है? साउथ अफ्रीका। 2010 में साउथ अफ्रीका ने कहा था कि ठीक है हम भी जो है वो इसमें आ, मेंबर बनेंगे और 2010 में ऑफिशियली साउथ अफ्रीका मेंबर बन चुका था और 2011 की मीटिंग को उन्होंने अटेंड किया जो कि कहां पे हुई थी, चाइना के अंदर हुई थी। तो कंफ्यूज नहीं होना, फिफ्टींथ एनिवर्सरी है ब्रिक्स की, लेकिन ये थर्टींथ मीटिंग है ब्रिक्स की, तो इस चीजों को आपने याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है Nirmala Sitharaman virtually participated in the second G twenty finance ministers and central bank governors meeting held under which country presidency. तो फिर से यार क्वेश्चन है, पहले तो था कि ब्रिक्स की मिनिस्ट्रियल मीटिंग हुई है, गवर्नर्स मीटिंग हुई है, वो आपको पता लग गया इंडिया ने होस्ट किया। अब सेम क्वेश्चन है लेकिन ऑर्गेनाइजेशन चेंज होगी। ऑर्गेनाइजेशन कौन सी बन चुकी है दोस्तों, जी ट्वेंटी बन चुका है। तो दोस्तों फटाफट बताएंगे जी ट्वेंटी की अध्यक्षता इस बार कौन कर रहा है, 2021 में कौन कर रहा है। और बहुत पहले आ, मैं इसको बता चुका हूं और इवन जो लास्ट के दो तीन दिन के Current Affairs है उसमें मैं आपको बहुत बार बता चुका हूं कि यार सिंगापुर जो आपको होस्ट कर रहा है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम होस्ट कर रहा है ये 2021 का, ये आपको पता लग गया। यूनाइटेड किंगडम होस्ट कर रहा है United Nation climate change conference 2021 की, जिसको हम COP 26 भी कह रहे हैं, कल ही मैंने बताया है। सऊदी अरेबिया ने होस्ट किया था जी ट्वेंटी दो हज़ार बीस की समिट। दोस्तों ऑप्शन क्या बचा, सिर्फ इटली बचा, तो आंसर क्या होगा इसका, इटली होगा। याद रखना है जी ट्वेंटी की 2021 की अध्यक्षता जो है वो कौन कर रहा है, इटली कर रहा है। तो इन सारी चीजों को याद रखना है। और जी ट्वेंटी के बारे में आ, कुछ ज्यादा इंफॉर्मेशन तो आ, नहीं है, लेकिन आप इसमें याद कर सकते हो जी ट्वेंटी जो है वो ग्लोबल ट्वेंटी का एक ग्रुप है, मतलब ये उन्नीस कंट्रीज का ग्रुप है। काफी बच्चे ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि कितनी कंट्रीज आती हैं इसमें। दोस्तों बीस कंट्रीज नहीं आती, 19 कंट्रीज आती हैं। फिर आप सोचोगे सर इसको जी ट्वेंटी क्यों कहते हैं, जी नाइनटीन कह लेते हैं। नहीं दोस्तों, क्योंकि यूरोपियन यूनियन भी इसका मेंबर है, मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन मेंबर है इसकी। तो टोटल कितने हो जाएंगे, बीस हो जाएंगे। तो 19 कंट्रीज प्लस यूरोपियन यूनियन इसकी क्या है, मेंबर है। इसको कौन से ईयर में बनाया गया था दोस्तों ग्रुप को, 1999 में इसको बनाया गया था। और इसके चेयरमैन करंटली कौन है, जो इटली के प्राइम मिनिस्टर हैं। और मैं आपको बहुत बार बताता हूं कि इटली के प्राइम मिनिस्टर कौन है दोस्तों, मारियो द्रागी। याद रहेगा, ये सारी इंफॉर्मेशन याद रखनी है। 2020 की अध्यक्षता सऊदी अरबिया के पास थी, 2021 की किसके पास है, इटली के पास है। और इंडिया ने स्पेशली दोस्तों कहा है कि हमने डेट सर्विस सस्पेंशन इनिशिएटिव को आगे बढ़ाना है, क्योंकि दोस्तों वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की तरफ से यह सुझाव दिया गया था कि एक ऐसा ग्रुप होना चाहिए जिसको डीएसएसआई कहोगे, मतलब डेट सर्विस सस्पेंशन इनिशिएटिव, जिसमें सारी कंट्रीज जो हैं वो कुछ पैसा डालेंगी और जो वल्नरेबल लोग हैं, मतलब पूरे वर्ल्ड के अंदर जो लोग जो हैं वो पेंडेमिक के कारण बहुत ही नीचे आ चुके हैं, आ, उनको ग्रोथ प्रोवाइड करनी है, उनको चीजें प्रोवाइड करनी है, तो उसके लिए फंड चाहिए। तो ये फंड जो है वो हम छह महीने के लिए और क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। दिसंबर 2021 तक हम और फंड जो है वो जुटाएंगे। और उन्होंने इंडिया के बारे में बताया कि हम इतनी कंट्रीज को वैक्सीन दे रहे हैं, इस तरह से हम ये सारी चीजें जो है वो कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें आपने याद रखनी है जितनी भी मैं आपको बता चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। Which small finance bank tied up with the Axis Securities? Axis Security Axis Bank का ही एक ग्रुप है। Axis Securities to offer services through a three in one account. तो मैं आपको बता देता हूं, एक तो ये स्मॉल फाइनेंस बैंक है, ऊपर से एक्सिस सिक्योरिटीज जो कि आप कह सकते हो शेयर मार्केट या कैपिटल मार्केट में डील करती है, एक्सिस बैंक का ही एक यूनिट है, और दोनों ने मिलके जो है वो एक सर्विसेज स्टार्ट किया थ्री इन वन अकाउंट। तो कौन से स्मॉल फाइनेंस बैंक की यहां पे बात हो रही है, फटाफट बताएंगे दोस्तों। आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा यहां पे जो है वो आपको आंसर नहीं दिख रहा है, ये चारों के चारों आंसर दोस्तों नहीं है। तो एक ऑप्शन को हटा देते हैं यहां पे, इसको हटा के हम यहां पे ऑप्शन को चेंज कर देते हैं। आंसर क्या होगा इसका? जना स्मॉल फाइनेंस बैंक। याद रखना है दोस्तों, आंसर क्या होगा? डी आंसर होगा। अगर हम इसको हटा दें तो आंसर क्या होगा? Jana small finance bank. Jana small finance bank का हेडक्वार्टर दोस्तों कहां पे है? बेंगलुरु में है, याद रखेंगे बेंगलुरु में है। और इसके एमडी और सीईओ कौन है? अजय कनवल। कौन है? अजय कनवल, ये इसके एमडी और सीईओ हैं। इसको कब स्टैब्लिश किया गया था नहीं याद रखना, लेकिन मैं आपको फिर भी बता देता हूं काफी चीजें, लेकिन बहुत सी चीजें होती हैं इसमें जो याद नहीं रखनी होती, तो इसलिए दो चीजें याद करें, headquarter Jana small finance bank का और एमडी और सीईओ जो हैं वो आप एक बार पढ़ सकते हैं। और साथ ही साथ क्या होगा इस थ्री इन वन अकाउंट के अंदर, इसमें दोस्तों एक तो सेविंग अकाउंट तो आपका खुल ही जाएगा, और लेकिन एक्सिस सिक्योरिटीज है तो इसमें आपका एक डीमैट अकाउंट भी खुलेगा, डी मटेरियलाइजेशन अकाउंट खुलेगा, जिसमें आप अपने शेयर्स को, अपने आप डिबेंचर्स को, आप अपनी जो भी सिक्योरिटीज हैं उनको क्या कर सकते हो, परचेज कर सकते हो। तो एक सेविंग अकाउंट भी हो जाएगा, डीमैट अकाउंट हो जाएगा और साथ में ये ट्रेडिंग अकाउंट बन जाएगा। तो ये थ्री इन वन फैसिलिटीज जो है वो आपको मिल रही है। मतलब सेविंग अकाउंट की फैसिलिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक दे देगा, जना स्मॉल फाइनेंस बैंक, और जो डीमैट और ट्रेडिंग फैसिलिटीज है ये कौन प्रोवाइड कर देगा, एक्सिस सिक्योरिटीज। तो इसका मतलब क्या होगा कि जो आपके अकाउंट में पैसे हैं सीधा ही जो है वो एक तरह के आपके डीमैट अकाउंट में आप सीधा ही जो है वो कोई भी सिक्योरिटीज को वहां से क्या कर सकते हो, ट्रेड कर सकते हो। तो Jana small finance bank and Axis securities, इनके द्वारा ये किया गया है। तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, सेविंग अकाउंट की फैसिलिटीज जो है वो Jana small finance bank provide करेगा और डीमैट और ट्रेडिंग की फैसिलिटी जो है वो एक्सिस सिक्योरिटीज प्रोवाइड करेगा। और आपने याद रखना है दोस्तों, एक recent related news about the Jana small finance bank. Jana small finance bank जो है वो स्पॉन्सर बन चुका है एक बैंक का, अशोक नगर कोऑपरेटिव बैंक। क्योंकि आपको पता है यार कोऑपरेटिव बैंक्स में और आरआरबीज में जो है वो एक स्पॉन्सर बैंक होता है जिसमें फंडिंग जो है वो स्पॉन्सर बैंक की तरफ से की जाती है। और आ, ये जो अशोक नगर कोऑपरेटिव बैंक है इसका स्पॉन्सर कौन बना है, जना स्मॉल फाइनेंस बैंक बना है। और जना स्मॉल फाइनेंस बैंक ऐसा पहला स्मॉल फाइनेंस बैंक है जो स्पॉन्सरशिप प्रोग्राम के अंदर लाइव आ चुका है। तो याद रखना आपने, ये भी क्वेश्चन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगर बैंक का एग्जाम है आपका तो 90% चांस है कि ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। जना फाइनेंस बैंक के बारे में मैं बता चुका हूं, एक्सिस सिक्योरिटीज के बारे में कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, which company will invest nine billion dollar, मतलब ऑलमोस्ट सतासठ हजार करोड़ रुपए जो है वो इंडिया में इन्वेस्ट करेगी विंड एंड सोलर प्रोजेक्ट्स के ऊपर 2025 तक, ताकि इंडियन गवर्नमेंट की हेल्प हो सके कि हम ग्रीन इनिशिएटिव के ऊपर काम कर सके। क्योंकि यार आप लोगों को पता है कि 175 गीगावाट टारगेट है हमारा, 2022 तक हमने अचीव करना है। 450 गीगावाट का टारगेट है under the sustainable development goal जो हमने 2030 तक अचीव करना है कि हमने जो भी एनर्जी पैदा करनी है वो न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी से ही पैदा करनी है। और 175 गीगावाट में अगर आप देखोगे इसमें 100 गीगावाट तो दोस्तों सिर्फ सोलर से ही पैदा करनी है और 60 गीगावाट जो है वो विंड से पैदा करनी है। इसीलिए ये कंपनी सिर्फ विंड और सोलर प्रोजेक्ट्स में इंडिया इंडियन गवर्नमेंट की क्या करेगी, सहायता करेगी और इतना पैसा जो है वो इन्वेस्ट करेगी ताकि इंडियन गवर्नमेंट अपने टारगेट को अचीव कर सके। और बाकी जो बचा हुआ है 10 गीगावाट जो है वो बायोफ्यूल से आएगा या आप कह सकते हो बायोडिग्रेडेबल से आएगा, लेकिन 5 गीगावाट जो है वो कहां से आएगा, वो स्मॉल हाइडल प्रोजेक्ट से आएगा। और दोस्तों ये सारी चीजें आपने याद रखनी है। 175 गीगावाट का क्वेश्चन रिसेंटली जो है वो आके हटा है किसी स्टेट पीएससी में, तो मुझे बच्चे ने क्वेश्चन भेजा था, तो आपने याद रखना है कि इस तरह के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। जो भी मैं डिस्कस कर रहा हूं वो सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। तो कौन सी कंपनी जो है इन्वेस्ट करेगी इसके अंदर, तो वो दोस्तों कौन सी है, रीन्यू पावर। तो याद रखना है सी जो है वो इसका क्या होगा, आंसर होगा रीन्यू पावर। और अदानी के बारे में मैं रिसेंटली बताना चाहता हूं कि सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जो वेल्थ को बढ़ाया है पूरे एक साल के अंदर अकॉर्डिंग टू ब्लूमबर्ग्स, वो किसने बढ़ाया है, अदानी ने बढ़ाया, मतलब गौतम अदानी जो है वो इनका नाम होगा, जो सबसे ज्यादा वेल्थ को इंक्रीज कर चुके हैं एक साल के अंदर। तो लोग तो यार मतलब कोविड के कारण उनकी वेल्थ कम हुई है, लेकिन आप देखो ये अजीबो गरीब केस है कि इन उनकी वेल्थ जो है वो क्या हुई है, इंक्रीज हुई है। तो आप मतलब किसी को पेंडेमिक का नुकसान हुआ है, किसी को फायदा भी हुआ है, तो यहाँ पे इनकी वेल्थ इंक्रीज हुई according to the Bloomberg's index. लेकिन यहाँ पे हम बात करें रीन्यू पावर की, तो आप देख सकते हो Goldman backed ReNew Power to invest 9 billion dollar on India's green push. तो इंडिया के ग्रीन पुश के लिए जो है वो ये क्या कर रहे हैं, पैसे को प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इससे क्या होगा, इंडिया इंडिया के एक ऑब्जेक्टिव मतलब एक एम को जो है वो पूरा करेगी, जिससे हम एमिशन को कम करेंगे और क्लाइमेट फ्रेंडली एनवायरनमेंट को बना सकते हैं। और ये रिन्यूएबल पावर कैपेसिटी को इंडिया में बढ़ा देगा, ऑलमोस्ट 18.5 गीगावाट जो है वो कर देगा 2025 तक, क्योंकि इंडिया का टारगेट है कि 2030 तक हमने 450 गीगावाट को अचीव करना है और 2022 का भी मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। तो दोस्तों इसमें और कुछ समझने वाला नहीं है, सिर्फ आपने याद रखना है कि रीन्यू पावर जो है वो इस तरह के टारगेट्स को अचीव करवाने में क्या कर रही है, हेल्प कर रही है। और रीन्यू पावर का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों कहां पे है, गुरुग्राम के अंदर है। कहां पे है? गुरुग्राम के अंदर। और इसके चेयरमैन कौन है? सुमंत सिन्हा। लेकिन आपने याद नहीं रखना, आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं, और बहुत सी चीजें याद रखने के लिए। नेक्स्ट आते हैं अगला क्वेश्चन, which state और UT launch two mobile applications. और एक मोबाइल एप्लीकेशन का नाम है हमारी सड़क, दूसरा का है तामीर तरक्की। तो यार नाम से पता लग रहा है हमारी सड़क और तमीर तरक्की, इससे शायद ना पता लग रहा हो आपको, लेकिन हमारी सड़क से आपको पता लग रहा है ये रोड से रिलेटेड है। मतलब ये रिलेटेड है किससे? पीडब्ल्यूडी से, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट से रिलेटेड है। और ये दोनों मोबाइल एप्लीकेशन दोस्तों किससे रिलेटेड है? ये रिलेटेड है जम्मू एंड कश्मीर से। तो याद रखना है जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट की तरफ से ये दोनों एप्लीकेशन को लॉन्च किया, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से इसको लॉन्च किया गया है। इसका मेन इनिशिएटिव यही है कि हमारी सड़क का मतलब है कि इसके अंदर जो ग्रीवियंसेस हैं, लोगों की कोई भी प्रॉब्लम है पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट से, वो वहां से सॉल्व की जा सके। और तमीर तरक्की का मतलब है जो ऑफिशियल्स हैं, जो पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट के ऑफिशियल्स हैं, वो वहां पे जो है वो अपडेट कर सकें प्रोजेक्ट्स के बारे में, जो रियल टाइम में क्या चीजें चल रही हैं उसके बारे में, ताकि रोड्स एंड बिल्डिंग्स के काम में जो है हम आगे निकल सके। मतलब ये जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट जो है वो आगे निकल सके। और ये पूरा का पूरा दोस्तों तैयार किया है, ये दोनों के दोनों इनिशिएटिव किसके द्वारा तैयार किए गए हैं? ये तैयार किए गए हैं public work department roads and buildings की तरफ से तैयार किए गए हैं जम्मू कश्मीर के। लेकिन इसको डेवलप किसने किया एप्लीकेशंस को? सी डैक ने डेवलप किया है। याद रखना है centre for development of advance computing, जिसका हेडक्वार्टर जो है वो कहां पे मिलेगा? सी डैक का आपको पूना महाराष्ट्र के अंदर आपको मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Jammu and Kashmir lieutenant governor Manoj Sinha, उन्होंने लॉन्च किया हमारी सड़क और तामीर तरक्की मोबाइल एप्लीकेशन हैं। और मैं आपको बता चुका हूं हमारी सड़क का मतलब है कि जो रेजिडेंट्स होंगे वो उसमें रजिस्टर करेंगे और देखेंगे कि पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट की कौन कौन सी प्रॉब्लम्स है जो वहां पे आप जो है वो दे सकते हो और वो सॉल्व हो जाएंगी। तमीर तरक्की जो है वो ये इंश्योर करेगा कि जो भी सरकार के डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स हैं पीडब्ल्यूडी के, तो वो फील्ड स्टाफ के द्वारा अपडेट किए जाएंगे वहां पे, और कौन सी चीज कहां पे बन रही है ये यहाँ पे अपडेट जो है वो कर दी जाएंगी। और रिसेंटली जम्मू कश्मीर के जो फाइनेंशियल कमिश्नर हैं अटल दुल्लो जी, उन्होंने टैबलेट्स डिस्ट्रीब्यूट की हैं। मतलब एक आप कह सकते हो मोबाइल एक तरह का डिस्ट्रीब्यूट किया है, जिसमें किसको डिस्ट्रीब्यूट किया है? ऑक्सिलरी नर्सिंग मिडवाइफ्स को, जिसको हम एएनएम नर्सिस कहते हैं, उनको ये एक तरह से उन्होंने डोनेट किया है या आप कह सकते हो डिस्ट्रीब्यूट किया है। उसमें एक एप्लीकेशन इनबिल्ट डाल के दी है एएनएम ओएल, इसका मतलब है ऑक्सिलरी नर्सिंग मिडवाइफ्स ऑनलाइन, याद रखना है ऑनलाइन। तो इसके अंदर क्या होगा कि जो नेशनल हेल्थ मिशन की सर्विसेज हैं वो ये एएनएम नर्सेज जो हैं वो घर घर जाके जो है वो बताएंगी और उसके अंदर रजिस्टर करवाएंगे अगर किसी को वो सेवा जो है वो नहीं मिल सकती, ताकि लोगों को सारी स्कीम्स के बारे में पता लगे जो नेशनल हेल्थ मिशन के अंडर आती हैं। तो इसमें याद क्या रखना है कि जो अनमोल एप्लीकेशन है वो कौन सी स्टेट या यूटी ने स्टार्ट की है, तो उसके बारे में आपने याद रखना है। और आपको पता ही है जम्मू एंड कश्मीर के बारे में आपको बता चुका हूं, लेकिन यहाँ पे एक नेशनल पार्क आप याद कर सकते हो, डाचीगम नेशनल पार्क, बहुत ही फेमस नेशनल पार्क है।
नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं दोस्तों। Which union territory administration and solar energy corporation of India limited signed MOU for setting up a 50 megawatt solar power project. तो फिर से एक यूटी का क्वेश्चन आ गया, ऑप्शंस आप यहाँ पे देख रहे हो, तो केरला तो हो ही नहीं सकता दोस्तों आंसर, क्योंकि यूनियन टेरिटरी की बात करें तो तीन ही ऑप्शन आपके पास रह गए। और उन्होंने solar energy corporation of India के साथ मिलकर एक टाई अप किया है कि हम उस यूनियन टेरिटरी के अंदर एक 50 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट लगाएंगे। और फिर से यहाँ पे बात हो रही है न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी के लेके। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये सोलर एनर्जी जो हमारे पास ऑर्गेनाइजेशन है solar energy corporation of India, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है और बहुत से काम ये कर रही है। इवन ये इसी यूनियन टेरिटरी के साथ मिलकर 10,000 मेगावाट का भी एक प्रोजेक्ट लगाने के बारे में बात कर रहे हैं, जिससे क्या होगा कि लद्दाख आत्मनिर्भर बन जाएगा पावर सेक्टर के अंदर। इसका मतलब यहां पे आंसर क्या होगा, बी होगा दोस्तों। हम बात कर रहे हैं किसकी, लद्दाख की यहां पे बात कर रहे हैं। और ये पावर प्रोजेक्ट जो 50 मेगावाट का भी इन्होंने लगाना है, ये कहां पे लगाना है, ये तारू डिस्ट्रिक्ट के अंदर लगाना है। तारू बेसिकली एरिया के अंदर लगाना है। कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है ये, लेह डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है। लेह लद्दाख दो ही डिस्ट्रिक्ट हैं तो याद रखना है। और लद्दाख कार्बन न्यूट्रल बनाने में ये सबसे बड़ा जो है वो इनिशिएटिव लिया गया है लद्दाख गवर्नमेंट की तरफ से। और लद्दाख की जो पावर कंजप्शन है वो 200 मेगावाट तक जो है वो क्या हो सकती है, बढ़ सकती है अगले पांच सालों के अंदर। तो अगर ये 10,000 मेगावाट का यार यूनिट लगा लेते हैं तो इसका मतलब आपको पता ही है कि कितनी बड़ी जो है वो यहाँ पे एक सक्सेसफुल यूटी जो है वो बन जाएगी लद्दाख। और लद्दाख की जो पीक डिमांड है वो भी जो है वो क्या हो जाएगी, पूरी हो जाएगी। तो इस चीज को आपने याद रखना है। तो solar energy corporation of India के साथ मिलकर जो है 50 मेगावाट का प्रोजेक्ट लगाया जा रहा है। कहां पे लगाया जा रहा है, जो लद्दाख के स्टूडेंट्स हैं वो जरूर याद कर लें, तारू के अंदर जो है वो इसको लगाया जा रहा है, लेह डिस्ट्रिक्ट के अंदर। और आपने और कुछ याद नहीं करना, इसमें सहयोग कौन देगा, इसमें सहयोग देगा Ladakh autonomous hill development council, वो इसके अंदर क्या देंगे, सहयोग देंगे। तो आप यहां पे देख सकते हो कार्बन न्यूट्रल बनने का जो लक्ष्य है वो पूरा हो जाएगा। 10,000 मेगावाट के लिए बात चल रही है, 50 मेगावाट का ये डिमांड जो है वो पीक डिमांड है उसको पूरा कर देगा। और रिसेंटली लद्दाख और ओएनजीसी ने मिलकर जो है वो एमओयू साइन किया कि हम इंडिया का पहला जियोथर्मल फील्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट भी जो है वो लद्दाख के अंदर लगाएंगे। कहां पे, पुगा विलेज के अंदर। तो ये भी जो है वो आपने याद रखना है क्योंकि ये इंडिया का पहला जियोथर्मल फील्ड जो है वो डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट होगा। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपने याद रखनी है, जो रिसेंट इंफॉर्मेशन है वो भी मैं आपको साथ में बता देता हूं ताकि आप इसको याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, what is the name of the portal which was launched by the union education minister for digital consultation. तो कंसल्ट uh, करने के लिए जो स्टेक होल्डर्स हैं specially for the education sector, तो उसके लिए जो है वो एक uh, आप कह सकते हो पोर्टल लॉन्च किया गया है। और उस पोर्टल का नाम जो है वो आपने बताना है कि जो uh, हमारे union education minister Ramesh Pokhriyal ji उन्होंने लॉन्च किया है। तो आंसर क्या होगा दोस्तों इसका, my national education policy 2020, my national education policy 2020 launch किया गया है और ये 1 अप्रैल से लेकर 15 मई तक जो है वो चलेगा। इसके अंदर जो भी स्टेक होल्डर्स हैं एजुकेशन सेक्टर के, उनसे जो है वो राय ली जाएगी, उनसे कंसल्ट जो है वो किया जाएगा ताकि दो पॉलिसीज के लिए हम एक ड्राफ्ट, एक रफ वर्क जो है वो तैयार कर सकें। वो दो पॉलिसीज कौन सी है, national professional standards for teachers, कि एक टीचर्स का हमने स्टैंडर्ड सेट करना है कि कौन सी जगह पे कौन से टीचर्स पढ़ाएंगे, और national mission for mentoring programme membership और किस तरह से उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग जो है वो हो सकती है। तो इसके लिए जो है, जो कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 का हिस्सा है, तो इसके लिए लोगों से कंसल्ट किया जाएगा और वो माई न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 से रिलेटेड होगा। तो इस चीज को आपने क्या रखना है, याद रखना है। और दोस्तों बाकी जो एप्लीकेशंस देख रहे हो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड है। जैसे पीआर इनसाइट, दोस्तों ये कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया? पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से इसको लॉन्च किया गया था, ताकि जो भी सरकार की, पंजाब गवर्नमेंट की एग्जिस्टिंग स्कीम्स जो भी चल रही हैं उसमें जो है वो लोगों को बेनिफिट मिल सके, हर लोग जो है वो उसके अंदर क्या कर सकें, उसको अवेल कर सकें। नेक्स्ट आप यहां पे देख सकते हो अगली एप्लीकेशन का यहां पे आप नाम देख रहे हो अभ्याम। अभ्याम जो है वो दोस्तों कौन सी स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से लॉन्च की गई थी? ये आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से लॉन्च की गई थी। ये सेफ्टी ऑफ वुमेन के लिए थी, जो कि ऑटो या टैक्सी में जो है वो क्या करते हैं, ट्रेवल करते हैं। आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट वुमेन के लिए जो ऑटो और टैक्सी में क्या करते हैं, ट्रेवल करते हैं। नेक्स्ट है उद्यम सारथी। तो उद्यम सारथी दोस्तों आ, ये जो एप्लीकेशन है ये कौन सी स्टेट गवर्नमेंट की थी? उद्यम सारथी दोस्तों उत्तर प्रदेश की थी, उत्तर प्रदेश की। इसमें लोगों को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए जो है वो बताया जाता है और किस तरह से सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हो या इंडस्ट्रीज में जो जॉब वैकेंसीज हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगी उद्यम सारथी के अंदर। तो ये सारी की सारी याद रखनी है, स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड है कि कौन सी एप्लीकेशन किससे लिंक करती है। तो आ, सारी चीजें हम कर चुके हैं। यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर जो है वो रमेश पोखरियाल हैं, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है? हरिद्वार, उत्तराखंड। और उत्तराखंड के नए चीफ मिनिस्टर कौन है? तीरथ रावत। नेक्स्ट आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन के ऊपर। और गाइस लाइक कर देना वीडियो को, 700 प्लस लाइक्स चाहिए, इस टारगेट को यार अचीव करवा दो, लगातार अचीव करना है हमने, हर वीडियो के अंदर अचीव करना है इसको। सब्सक्राइब कर दें चैनल को और शेयर कर दें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, क्योंकि जितनी इंफॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूं ऐसी इंफॉर्मेशन आपको बहुत ही कम जगह पे मिलेगी और एक जेन्युइन इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। आप हमारी साइट पे जाके जो है वो न्यूज को पढ़ सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट आप पढ़ सकते हो, उसमें आपने कुछ खर्च नहीं करना, तो सिर्फ आपने लाइक करना है। एक Who launched Madhu Kranti portal and honey corners of NAFED in New Delhi? तो यहां पे दोस्तों इंपॉर्टेंट क्या है, यहां पे आपको न्यूज से समझ आ गया होगा पढ़ के कि ये जो हम बात कर रहे हैं किसके बारे में बात कर रहे हैं, हम शहद की बात कर रहे हैं। मधु क्रांति पोर्टल जो है वो इसका नाम रखा गया है। नाफेड का मतलब दोस्तों क्या है, national agriculture cooperative marketing federation, मतलब जो लोग मधु उद्योग से रिलेटेड हैं, मतलब आ, आ, शहद उद्योग से रिलेटेड हैं, तो उनको जो है वो एक प्लेटफॉर्म पे लेके आया जाएगा और उनसे, ताकि उनका एक डेटाबेस इकट्ठा हो सके और उस डेटाबेस के थ्रू जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो उनके साथ जुड़ सके और वहीं से उनके प्रोडक्ट्स को खरीद भी सकें ताकि उनकी इनकम बढ़ सके। इसके लिए उन्होंने एक बैंक के साथ भी दोस्तों टाई अप किया है। कौन से बैंक के साथ? इंडियन बैंक के साथ जो है वो क्या किया है, टाई अप किया है। तो आंसर दोस्तों इसका क्या होगा, किसने इसको लॉन्च किया है, आंसर क्या होगा इसका, नरेंद्र सिंह तोमर जी ने इसको क्या किया है, लॉन्च किया है।
जो कि यूनियन मिनिस्टर हैं किसके, एग्रीकल्चर के। तो याद रखना है union minister of agriculture and farmers welfare Narendra Singh Tomar, उन्होंने इसको लॉन्च किया है, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है, मोरेना। याद रखोगे कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है, मोरेना, मध्य प्रदेश। तो उन्होंने इसको लॉन्च किया है और स्पेशली मधु क्रांति पोर्टल नाम से पता लग रहा है ये हनी उद्योग के लिए है। और यहाँ पे आप एक बहुत ही अच्छी मधुमक्खी देख रहे हो, शहद का एक पिटारा देख रहे हो, और हनी कॉर्नर्स जो है वो नफेड के द्वारा जो है न्यू दिल्ली के अंदर स्पेशली स्टैब्लिश किए जाएंगे। तो मधु क्रांति पोर्टल एक इनिशिएटिव है नेशनल बी बोर्ड का। याद रखना है नेशनल बी बोर्ड मतलब शहद का एक डिपार्टमेंट, तो उसको कहा जाएगा नेशनल बी बोर्ड। तो उनके द्वारा ये इनिशिएटिव लिया गया है और इससे क्या होगा, ये नेशनल बी कीपिंग और हनी मिशन के अंडर इसको लिया गया है। इसके लिए टेक्निकल और बैंकिंग पार्टनर किसको रखा गया, इंडियन बैंक को। ये याद कर लें जो बैंकिंग के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है। ये ट्रेस करेगा पूरा का पूरा, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन करवाई जाएगी जितने भी हनी उद्योग से जुड़े हुए हैं कि यार वहां पे करो, कितना आपके पास हनी पैदा हो रहा है, कितना जो है वो आपके पास सारी चीजें पैदा हो रही हैं, तो उसके लिए जो है एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बना दिया गया है। इससे क्या होगा, एक डेटाबेस बनेगा जो कि हनी उद्योग से जुड़े हुए हैं या फिर मधुमक्खियों से जुड़े हुए हैं, उनके उद्योग के साथ जुड़े हुए हैं, तो उनकी प्रोडक्शन, सेल्स और मार्केटिंग चेन को जो है वो और भी बेहतर बनाया जाएगा। तो इसमें कुछ खास इंपॉर्टेंट तो नहीं कहूंगा क्योंकि मधु क्रांति से देख के जो है वो आप ये सारी चीजें बता सकते हो, तो इसमें कुछ खास इंपॉर्टेंट, लेकिन आपने याद रखना है कि ministry of agriculture and farmers welfare के बारे में। लेकिन मैं आपको बाकी भी बता देता हूं ताकि आपको याद रहे। Purushottam Rupala ji minister of state हैं दोस्तों एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स वेलफेयर के, राज्यसभा के मेंबर हैं गुजरात के। एक और है मिनिस्टर ऑफ स्टेट, वो हैं कैलाश चौधरी, वो भी आप याद रख सकते हो। अर्जुन मुंडा जी, अर्जुन मुंडा जी जो हैं वो basically ministry of tribal affair से रिलेटेड है, ये भी आप याद रख सकते हो, ट्राइबल अफेयर्स। पीयूष गोयल आपको पता ही है दोस्तों कौन है, तो इनके बारे में मैं कुछ ज्यादा नहीं बताऊंगा, लेकिन अर्जुन मुंडा जी की आप कॉन्स्टिट्यूएंसी जरूर याद कर लें। अर्जुन मुंडा जी की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो कौन सी है, खुंती। मैंने कल भी बताया था, परसों भी बताया था, खुंती झारखंड के अंदर। और साथ ही साथ अगर आप पीयूष गोयल जी की भी कॉन्स्टिट्यूएंसी याद करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि वो यार राज्यसभा के मेंबर हैं, कहां से, महाराष्ट्र से। और पीयूष गोयल जी जो मिनिस्टर ऑफ रेलवेज हैं, minister of commerce and industry भी हैं। तो ये सारी चीजें आप याद रखोगे, नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ बढ़ सकते हैं। What is the name of the tribal health collaborative which was launched by doctor Harshvardhan along with Arjun Munda. फिर से बात हो रही है डॉक्टर हर्षवर्धन जी की, यूनियन मिनिस्टर ऑफ हेल्थ हैं, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है दोस्तों चांदनी चौक। और अर्जुन मुंडा जी की मैं अभी बता के हटाऊं, खूंटी झारखंड के अंदर। तो एक ट्राइबल हेल्थ कोलैबोरेटिव जो है वो लॉन्च किया गया ट्राइबल लोगों के लिए, तो उसका नाम जो है वो क्या रखा गया है ये आपने जो है वो बताना है। फटाफट बताएंगे यार सारे बच्चे आंसर क्या होना चाहिए इसका। और बहुत से बच्चे जो है वो उसी टाइम पीरियड पे आंसर देते हैं जिस टाइम पीरियड पे उन्होंने क्वेश्चन को पढ़ लिया। और मैं उन बच्चों को धन्यवाद करना चाहता हूं और मुबारकबाद देना चाहता हूं कि यार आप लोग इतनी जल्दी आंसर दे देते हैं तो आपका एग्जाम क्लियर होने से कोई नहीं रोक सकता। बाकी बच्चे भी जो है वो यार इस चीज़ के ऊपर मेहनत करें और हमने इस चीज़ को अचीव कर लेना है इस बार, और इस साल जो है वो आपका एग्जाम जो है वो क्लियर कर देना है।
और इसका नाम दोस्तों क्या है? इसका नाम है अनाम्या। याद रखना है, अनाम्या को जो है वो क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है। तो इसके थ्रू क्या होगा, न्यूट्रिशन स्टेटस और साथ ही साथ जो है उनकी हेल्थ के बारे में जो है वो जानकारी दी जाएगी, इवन मिनिस्ट्रीज को जानकारी मिलेगी, जिसके थ्रू एक नए इनिशिएटिव जो है वो लिए जा सकते हैं। मतलब गवर्नमेंट जो है वो बहुत से काम कर रही है ट्राइबल्स की हेल्थ और न्यूट्रिशियल स्टेटस को इंप्रूव करने के बारे में, ताकि उनको जो है वो किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना आए, खास करके हेल्थ सेक्टर के अंदर। वो हेल्थ सेक्टर तभी इंप्रूव होगा जब उनका न्यूट्रिशियस स्टेटस क्या होगा, इंप्रूव होगा। और इससे क्या होगा कि ट्राइबल हेल्थ जब अच्छी होगी तो national council on tribal health जो है वो एक नया डिपार्टमेंट बनाया जाएगा जो कि ये सुनिश्चित करेगा कि ट्राइबल हेल्थ अच्छी हो भी रही है या नहीं हो रही, या हमें और कुछ एरियाज के ऊपर फोकस करने की जरूरत है। इसके लिए हेल्थ सेल्स भी जो है वो बनाए जाएंगे ट्राइबल एरियाज के अंदर, ताकि इसको बहुत ही अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट किया जा सके। इवन इसमें Bill and Melinda Gates Foundation, जो बिल गेट्स हैं और उनकी वाइफ है मेलिंडा गेट्स, तो उनकी तरफ से भी इसमें सहयोग दिया जा रहा है। तो नाम याद रखना है अनाम्या, यही आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। लेकिन बाकी भी जो है वो दोस्तों आपने नहीं भूलने। बाकी क्यों नहीं भूलने? क्योंकि बाकी भी यार कुछ ना कुछ हैं, कुछ ना कुछ पोर्टल हैं जो आप जो है वो इसमें क्या रखोगे, याद रखोगे। बिल्कुल सर याद तो रखेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है सारी चीजें आपके लिए। तो इसमें सबसे पहले अगर आप देख रहे हो श्रम, क्या देख रहे हो दोस्तों, श्रम शक्ति। ये भी पोर्टल दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स का ही है, लेकिन ये जो माइग्रेंट हैं उनके लिए था कि उनका डेटा जो है वो कलेक्ट हो सके, जितने भी माइग्रेंट्स हैं, ताकि उनको हम जो है वो अलग अलग स्कीम्स का फायदा जो है वो दे सकें। नेक्स्ट अगर आप देखोगे यहाँ पे डीबीटी ट्राइबल्स, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स का है, तो ये भी स्कीम्स को जो है वो आ, सही तरीके से जो है वो वहां से उनको प्रोवाइड करने के लिए, तो जो अलग अलग स्टेट से माइग्रेंट्स आते हैं वो यहाँ पे क्या करेंगे, रजिस्टर करेंगे, अपना डेटा जो है वो अपलोड करेंगे, ताकि उनको देख के जो है वो उनको देख सकें कि कौन से बेनिफिशियरी को कौन सी चीज मिलेगी, तो यहाँ पे उनको मिल जाएगा डीबीटी। नेक्स्ट है दोस्तों जीवन सेवा, ये भी जो है वो आपने याद रखना है, ये भी एक बहुत फेमस एप्लीकेशन जो है वो लॉन्च की गई थी, लेकिन ये हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से लॉन्च की गई थी आ, दिल्ली के अंदर। हेल्थ मिनिस्टर ऑफ दिल्ली ने बेसिकली इसको लॉन्च किया था, ना कि यूनियन मिनिस्टर ऑफ हेल्थ ने, जो कि सत्येंद्र जैन है। और उन्होंने लॉन्च किया था कि जो कोरोना पेशेंट्स हैं उनको ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी अगर टाइम से मिल जाती है तो उनको बचाया जा सकता है, तो यही ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी के लिए जीवन सेवा एप्लीकेशन जो है वो स्टार्ट की गई थी, लेकिन ये दिल्ली गवर्नमेंट की तरफ से स्टार्ट की गई थी, इसको याद रखना आपने। तो सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं इसके अंदर। तो इस काम को पूरा करने के लिए ताकि जो ट्राइबल लोग हैं उनकी हेल्थ स्टेटस अच्छा हो सके, तो एक national council on tribal health जो है वो बनाई जाएगी ट्राइबल हेल्थ को जांचने के लिए। और रिसेंटली डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने लॉन्च किया ट्राइबल टीबी इनिशिएटिव, ताकि टीबी मुक्त भारत जो है वो बनाया जा सके। और ये देखा गया ट्राइबल्स के अंदर टीबी की जो बीमारी है वो ज्यादा है, तो इसलिए उससे मुक्त हमने उसको करना है।
और union minister of tribal affair जो अर्जुन मुंडा जी हैं, उन्होंने एक ई पोर्टल भी स्टार्ट किया जिसका नाम है स्वास्थ्य, जो कि ट्राइबल हेल्थ और न्यूट्रिशन पोर्टल है। मतलब लोगों को बताएगा कि यार किस तरह से आपने अपनी न्यूट्रिशन स्टेटस को इंप्रूव करना और कौन कौन सी स्कीम्स का बेनिफिट जो है वो ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज आपको बता चुका हूं, सारी ऑप्शंस को डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट है one liner important points. One liner important point में दोस्तों पहला पॉइंट है ministry of AYUSH signs MOU with the department of animal husbandry to introduce Ayurveda into the veterinary science. तो आयुर्वेदा का दोस्तों चलन बहुत ज्यादा बढ़ चुका है और वो आप कह सकते हो कोविड के कारण भी लोगों को ये पता लगा कि आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने में आयुर्वेदा का बहुत बड़ा योगदान है। तो अब जो हमारे पास मिनिस्ट्री ऑफ आयुष है, मतलब मैं बात कर रहा हूं मिनिस्ट्री ऑफ आयुष की, आ, मतलब मैं कौन से मिनिस्टर की बात कर रहा हूं, यहां पे मैं बात कर रहा हूं श्रीपद येसो नाइक जी की, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी नॉर्थ गोवा है। और आयुष का मतलब Ayurveda, yoga, yoga and naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy. और ये मिनिस्ट्री नरेंद्र मोदी जी की तरफ से ही क्रिएट की गई थी 2014 में। तो जो नेशनल मेडिसिन प्लांट बोर्ड है हमारा, वो इसके ऊपर काम कर रहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष की तरफ से और department of animal husbandry and dairy की तरफ से जो है वो हम एक ऐसी तरह की ड्रग्स तैयार करें जो कि हर्ब से बनी हो, मतलब जो कि नेचुरल बनी हो और वेटनरी साइंस में उसका योगदान जो है वो बढ़ सके। नेक्स्ट है 92% of the target achieved in the first phase of Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin. ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की तरफ से टारगेट जो है वो अचीव किया गया। 92% वो कहते हैं कि हमने क्या कर लिया इसके अंदर, अचीव कर लिया है। टारगेट क्या था दोस्तों इसके अंदर, फर्स्ट फेज के अंदर एक करोड़ घर जो है वो बनाने थे फर्स्ट फेज के अंदर, जो कि 2016-17 से लेके 18-19 तक के थे। ये इसका फर्स्ट फेज था। तो इसमें फर्स्ट फेज के अंदर 92% जो है वो हमने क्या किया है, अचीव किया है इसको। तो याद रखना है ये 2016 में लॉन्च की गई थी नरेंद्र मोदी जी की तरफ से, और 2022 का टारगेट था कि हमने 2022 तक हाउसिंग फॉर ऑल इनिशिएटिव को हमने क्या करना है, पूरा करना है। और इसमें जो कॉस्ट है वो 60 रेशो 40 थी, 60 सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, स्टेट की तरफ से 40। और अगर नॉर्थ ईस्ट और हिमालयन स्टेट है उसमें आपको पता है सेंट्रल गवर्नमेंट ज्यादा पैसा देती है, 90 रेशो 10 में रहता है वो। Next, RBI has extended priority sector lending by banks of NBFCs up to September 30, 2021। तो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज को प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के अंदर जो है वो पैसा दिया जा सकता है, ये 30 सितंबर तक उन्होंने बढ़ा दिया है। नेक्स्ट है हमारे पास Ouhoumoudou Mahamadou appointed as a new prime minister of Niger. तो यार सिंपली एक नाम आपको जरूर डिफिकल्ट यहाँ पे लग रहा होगा, है भी डिफिकल्ट, लेकिन आपने सिर्फ पढ़ लेना है, अलग सा नाम है तो मेरे ख्याल से याद रखना मुश्किल नहीं रहेगा। लेकिन यहाँ पे कंट्री इंपॉर्टेंट है नाइजर। नाइजर के कैपिटल जो है वो क्या है, न्यामे। याद रखेंगे कैपिटल क्या है, न्यामे। करेंसी जो है वो वेस्ट अफ्रीकन जो है वो फ्रैंक है, ये चीज आप जो है वो याद रखोगे। नेक्स्ट आते हैं veteran journalist and educationalist Padma Shri Fatima Zakira passed away at the age of 85। तो यहां पे आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन जो है वो दोस्तों आपके पास इंपॉर्टेंट है आ, कि ये कौन सी स्टेट से जो है वो बिलोंग करती हैं और इनको कौन से ईयर में पद्मश्री मिला। ये तो नहीं पूछेगा आपसे एग्जामिनर की कौन सी ईयर में पद्मश्री मिला, 2006 में इनको पद्मश्री मिला। लेकिन आपने याद रखना है कि फातिमा रफीक जकारिया ये कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं? ये दोस्तों बिलोंग करती है महाराष्ट्र से। इवन इनका देहांत भी जो है वो कहाँ पे हुआ था? महाराष्ट्र के अंदर। तो ये किस फील्ड से एसोसिएटेड है? ये एक जो है वो जर्नलिस्ट हैं, ये आप जो है याद रखेंगे। नेक्स्ट आते हैं इंटरनेशनल रोमा डे 2021। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डे नहीं कहूंगा दोस्तों, लेकिन ये रोमानी डे के नाम से जाना जाता है और उनके कल्चर, उनकी हेरिटेज के रिगार्डिंग अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए जो है वो यहाँ पे ये दिन मनाया जाता है 8 अप्रैल को। तो रोमानी डे के नाम से भी इसको जाना जाता है, इंटरनेशनल रो, रोमा डे या फिर इंटरनेशनल रोमानी डे। और इस बार जो है वो 2021 में ये फिफ्टियथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हैं। फर्स्ट रोमानी कांग्रेस जो 7 अप्रैल से लेके 12 अप्रैल के बीच में 1971 में इंग्लैंड में बनाई गई थी, तो उसके कारण जो है वो इसकी फिफ्टियथ एनिवर्सरी जो है वो सेलिब्रेट हो रही है। तो याद रखना दोस्तों एट्थ ऑफ अप्रैल को इसको क्या किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है रोमानी कल्चर को आगे बढ़ाने के लिए। इवन एक दोस्तों इंटरनेशनल रोमानी यूनियन भी है जिसका हेडक्वार्टर कहां पे मिलेगा आपको, लताविया के अंदर। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे। 8 अप्रैल 2021 का क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था who introduce the doctrine of lapse to expand British territories in India. तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का मतलब था कि अगर अडॉप्टेड बेटा है तो यार आप जो है वो आगे प्रॉपर्टी जो है वो ट्रांसफर नहीं की जाएगी, सिर्फ जो है वो ब्रिटिशर अक्वायर कर लेंगे उसको। ये पॉलिसी लॉर्ड डलहौजी की थी। बहुत से काम उन्होंने किए हैं। इनका टाइम पीरियड जो है वो 1848 से लेकर 56 तक रहा और इसमें सबसे पहली जो टेरिटरी इन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के थ्रू अक्वायर की थी वो कौन सी की थी? सतारा। ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है। सतारा कहाँ पे दोस्तों? एक प्रिंसली स्टेट थी महाराष्ट्र के अंदर। फिर उन्होंने बहुत सी टेरिटरीज को इसी तरह से क्या किया, कैप्चर किया। लेकिन लॉर्ड डलहौजी ने रेलवे को स्टार्ट किया, इन्होंने पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट को स्टार्ट किया, इन्होंने पोस्टल नेटवर्क को स्टार्ट किया, इन्होंने बहुत से काम भी जो है वो किए हैं, लेकिन डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स भी इन्होंने इंप्लीमेंट किया था। नेक्स्ट आते हैं question of the day. Question of the day दोस्तों क्या है? Hriday scheme launched by the urban development ministry aims at. जो हृदय स्कीम जो है वो दोस्तों स्टार्ट की गई थी उसका मेन लक्ष्य जो है वो क्या है? मैं हृदय का मतलब आपको बता देता हूं, national heritage development and augmentation scheme. तो याद रखना है हृदय का मतलब क्या है, the national heritage development and augmentation योजना। इससे आप आंसर आराम से दे सकते हो। तो गाइस आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में देना है, लेकिन आप लोग यार आजकल आंसर नहीं कर रहे हो तो आंसर करना है, और जैसे ही आंसर करोगे तो लाइक जरूर प्रेस कर देना, आपने सब्सक्राइब कर दें चैनल को अगर पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन ऑन टाइम मिल सके, और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि आपका कॉन्फिडेंस जरूर बूस्ट करेगा। और गाइस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और मैं हमेशा कहता हूं कि आप हमेशा खुश रहें, लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस ना लें, लाइफ को एंजॉय करें, खुश रहोगे तो आपका एग्जाम जल्दी क्लियर हो जाएगा। और पीडीएफ्स को यार सब्सक्राइब कर लें और 10% डिस्काउंट ले लें, अगर आप इस कोड को वहां पे यूज कर लेते हो ash10 को, तो एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। Thank you guys, take care and bye bye.